चलो बच्चों ये हवाई अड्डा हम देख रहे हैं। इस हवाई अड्डे में मैंने आपको अभी तक क्या क्या बताया है क्या क्या है इसमें। ये एक हवाई अड्डे का दृश्य है। यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। प्रवेश द्वार के सामने अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा भी लिखा हुआ है। मैं वापस दोहरा रही है आपको। देखिए ठीक से ध्यान से, अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है, ऐसा लिखा हुआ है। वहाँ पे रंग रंग बिरंगी पाँच झंडे लगे हुए हैं, वो भी गिने हैं हमने। उसके बाद बंदूक लेकर अड्डे के जो हवाई अड्डे है उसके स्थान पर बंदूक लिए सुरक्षाकर्मी खड़े हुए हैं। यात्री जा रहे हैं, आ रहे हैं। इमारत की दूसरी ओर हवाई जहाजों के खड़े होने की जगह है। हवाई जहाजों के निकट कुछ गाड़ियाँ खड़ी है। हवाई पट्टी से विमान उड़ान भर रहा है, उड़ान भर रहा है। आगे देखिए, हवाई जहाजों के आने जाने को नियंत्रित करने के लिए एक ऊँची इमारत है। इसे कंट्रोल टावर कहते हैं। देख रहे हैं आप सामने, वहाँ पे कंट्रोल टावर है। कंट्रोल रूम उड़ने और उतरने वाले विमानों को दिशा दिखाने का काम करता है। कंट्रोल रूम क्या करता है? उड़ने और उतरने वाले विमानों को दिशा दिखाने का काम करता है। हवाई अड्डे पर यात्रियों के स्वास्थ्य और उनकी सुरक्षा का ध्यान, उनकी सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए धूम्रपान मना है और लावारिस वस्तु को हाथ न लगाए, ऐसी चेतावनी यहाँ पे दी गई है। देखिए, हमने हवाई अड्डा यहाँ पे देखा है। हवाई अड्डे में आपको क्या क्या दिखाई दे रहा है वो भी मैंने आपको बताया है। समझ में आ गया बच्चों? चलो तो हम कहाँ पे है? हवाई अड्डे पे है। चलो तो मैं प्रश्न पूछूँ आपको। मैंने अभी सब बताया आपको कि हवाई अड्डे में क्या क्या दिखाई दे रहा है, सब बताया है। तो मैं आपको कुछ प्रश्न पूछती हूँ, उनके उत्तर आपको देने ही। जैसे कि हवाई जहाज़ किस पर से उड़ते और उतरते हैं, बताइए। वेरी गुड, हवाई अड्डे पट्टी से उड़ते और हवाई पट्टी पर ही उतरते हैं। वेरी गुड, दिखाई दे रहा है ना आपको सामने ही उड़ रहा है और वहीं पे उतरता भी है। कंट्रोल रूम क्या काम करता है? कंट्रोल रूम उड़ने और उतरने वाले विमानों को दिशा दिखाने का काम करता है। वेरी गुड, बहुत अच्छे। हवाई अड्डे के अंदर कौन कौन सी चेतावनी दी गई है? अभी बताई थी मैंने। वेरी गुड, धूम्रपान करना मना है और लावारिस वस्तु को हाथ न लगाने की चेतावनी दी गई है। आगे, हवाई अड्डे के अंदर कौन सा बोर्ड लगाया गया है? हवाई अड्डे के अंदर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अड्डे का बोर्ड लगाया गया है।
आगे का प्रश्न है, हवाई अड्डे पर बंदूक लिए सुरक्षाकर्मी क्यों खड़े रहते हैं? बताइए तो जरा। हवाई अड्डे पर बंदूक लिए सुरक्षाकर्मी क्यों खड़े रहते हैं? क्योंकि वो सुरक्षा के लिए खड़े रहते हैं। समझ में आ गया बच्चों? ये था हमारा हवाई अड्डा। आगे है रेल स्थानक। चलिए तो हम रेल स्थानक की ओर चलते हैं। ध्यान से देखिए चित्र को। क्या दिखाई दे रहा है आपको? रेल स्थानक है। देखिए, मैं बताती हूँ आपको। यहाँ पे चित्र स्थानक चित्र में रेल स्थानक का दृश्य दिखाया है। प्रवेश करते ही दो काउंटर है, देख रहे हैं आप सामने। यहाँ पे प्रवेश करते ही दो काउंटर दिखाई दे रहे हैं। एक टिकट घर है और दूसरा काउंटर आरक्षण के लिए है। यहाँ आरक्षित टिकट मिलते हैं। कौन सा है एक टिकट घर और यहाँ पे आरक्षण का विभाग दिखाई दे रहा है आपको। आगे है, रेल स्थानक पर अनेक यात्री अपने सामान के साथ इधर उधर जा आ रहे हैं। देख रहे हैं आप, सामान लेकर वो इधर उधर जा रहे हैं और आ रहे हैं। कुछ यात्री गाड़ी में बैठने जा रहे हैं, सामने आपको दिखाई दे रहा है। कुछ यात्री क्या कर रहे हैं, गाड़ी में बैठने के लिए जा रहे हैं और कुछ रेल स्थानक से बाहर आ रहे हैं। देखिए सामने आपको दिखाई दे रहा है, कुछ लोग जो है वो यात्री जो है वो रेल स्थानक से बाहर आ रहे हैं। टिकट संग्राहक बाहर आने वाले यात्रियों के टिकट की जांच कर रहा है। जो टिकट संग्राहक है, हमारा जो टिकट चेकिंग करने वाला होता है, वो वहां पे रेल यात्रियों के जो आ रहे हैं वहां से यात्री, उनकी जो टिकट है उसकी जांच वो कर रहे हैं। रेल स्थानक के अंदर जाने के लिए मेटल डिटेक्टर वाले सुरक्षा द्वार बने गए हैं। सामने आपको दिखाई दे रहा है, आपने भी इस द्वार से कभी प्रवेश किया होगा। ऐसे मॉल में भी होते हैं, उसी तरह से इस रेलवे स्थानक में भी यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं सामने।
प्लेटफॉर्म पर, फार्म पर अनेक यात्री है, कुछ अपने सामान के साथ बैठे हुए हैं। यहाँ पे देख रहे हैं सामने आपको दिखाई दे रहा है। कुछ खड़े हैं। वह सूचना फलक लगा है कि आप अपने सामान का ध्यान रखिए। आपको खुद को क्या करना है, अपने सामान का जो ध्यान है आपको ही रखना है। प्लेटफॉर्म पर एक गाड़ी खड़ी है, सामने आपको दिखाई दे रही है, प्लेटफॉर्म पर गाड़ी खड़ी है। प्लेटफॉर्म पर समय बताने के लिए घड़ी लगी हुई है, आपको दिखाई दे रही है सामने। प्लेटफॉर्म पर समय बताने के लिए यहाँ पे घड़ी दिखाई दे रही है। रेल के डिब्बों की स्थिति बताने के लिए बोर्ड लगे हैं। रेल के डिब्बों की स्थिति बताने के लिए क्या गए गए लिए बोर्ड लगाए गए हैं। लाउड स्पीकर भी है वहाँ पे। एक प्लेटफॉर्म से दूसरे प्लेटफॉर्म जाने के लिए सीढ़ियाँ भी बनी हुई हैं, सामने दिखाई दे रही है आपको। वहाँ पे लाउड स्पीकर भी लगाया गया है। खाने पीने की चीजों की दुकानें भी है। एक आदमी ठेले पर खाद्य सामग्री बेच रहा है, सामने दिखाई दे रहा है आपको, क्या कर रहा है वो, खाद्य सामग्री बेच रहा है। प्लेटफॉर्म पर स्वच्छता आवश्यक है। एक सफाई कर्मचारी प्लेटफॉर्म पर झाड़ू लगा रहा है। आप देख रहे हैं सामने वहां पे एक क्या कर रहा है कर्मचारी, स्वच्छता कर्मचारी जो है वो वहां पे सफाई काम कर रहा है। तो ये हमारे जो रेल स्थानक का चित्र है, उसका निरीक्षण हमने यहाँ पे किया है। देखिए, अब जब यात्रा करते हैं तो इस यात्रा के दौरान आपको क्या करना है, कुछ सावधानियां भी है वो भी बरतनी पड़ती है। आपको यात्रा करते समय महिला और वृद्ध लोगों को भी सहायता करनी चाहिए, जैसे कि उनको अगर पता नहीं है कौन से प्लेटफॉर्म पे कौन सी गाड़ी आती है, कौन से प्लेटफॉर्म पे कौन सी गाड़ी जा रही है, ये पता नहीं होता है, तो उनको उनकी सहायता आपको करनी है। यहाँ पे सार्वजनिक स्थलों पे आपकी स्वच्छता भी रखनी है आप लोगों को, जैसे कि आप कुछ खा रहे हैं वहाँ पे, कुछ पी रहे हैं, तो जो भी आपका कचरा है आपको कूड़ादान में डाल देना चाहिए। इस तरह की आपको कुछ आपकी जिम्मेदारियां है वो भी आपको समझनी चाहिए। इस तरह से हम इस रेल स्थानक के ऊपर वाक्य बना सकते हैं। मैंने आपको सब यहाँ पे कुछ चीजें जो कुछ दिखाई दे रहा है वो सब कुछ बताया है, आपके ध्यान में आया होगा। तो इस पे हम कुछ प्रश्न मैं आपको पूछती हूँ, उनके उत्तर आपको मुझे देने हैं। जैसे कि एक वाक्य में उत्तर दीजिए।
प्लेटफॉर्म पर यात्रियों की सुविधा के लिए किस प्रकार की व्यवस्थाएँ हैं, बताइए तो जरा। प्लेटफॉर्म पर यात्रियों की सुविधा के लिए समय बताने के लिए घड़ी है, रेल के डिब्बों की स्थिति बताने के लिए बोर्ड लगे हैं और लाउडस्पीकर भी वहाँ पे लगाए गए हैं। वेरी गुड, बहुत अच्छे। आगे का प्रश्न है, रेल स्थानक पर टिकट देने की क्या व्यवस्था है? बताइए। रेल स्थानक पर टिकट देने के लिए दो खिड़कियाँ हैं, बहुत अच्छे। एक सामान्य टिकट वाली और दूसरी खिड़की, और दूसरी खिड़की क्या है? आरक्षण टिकट वाली खिड़की। आपको पता है, सबसे पहले आप ऑनलाइन भी टिकट खरीदते हैं तो ऑनलाइन की टिकट जो होती है तो आप पहले से ही वो बुक करके रखते हैं। आपका मंथली जो पास होता है वो भी आपको महापास भी पता होना चाहिए कि हम एक ही बार महीने का जो पूरा हमारे महीने की जो यात्रा रहती है वो पूरे हम उसकी पास निकालते हैं। नहीं तो हम क्या करते हैं, अगर दूर की सफ़र में जाना है तो हम पहले से ही अपना टिकट बुक करवा के रखते हैं। कुछ लोग इमरजेंसी में जाकर टिकट निकालते हैं और कुछ लोग जो अंतर्जाल से है वो टिकट पहले से ही बुक करवा के रखते हैं। आगे का प्रश्न है, सुरक, सुरक्षा द्वारा कहाँ बने हैं? सुरक्षा द्वार कहाँ बने हैं? सुरक्षा द्वार वहाँ बने हैं जहाँ से यात्री रेल स्थानक के अंदर जाते हैं। ये ऐसे सुरक्षा द्वार जो होते हैं वो क्यों बनाए जाते हैं? ताकि सामान के साथ कुछ अन्य व्यवहार करने वाले लोग अंदर ना जाए, ताकि उनके पास ऐसे सामान हो जो लोगों को हानि पहुंचाए, तो वो उस मशीन में समझ में आता है कि उनके पास ऐसी कुछ वस्तुएँ है, इसलिए वह लगाए जाते हैं। इस, इस कारण वहाँ पे सुरक्षा द्वार लगाए जाते हैं। ये थे हमारे एक वाक्य में से प्रश्न थे। आगे है, आपको बताना है सही और गलत। आपको चित्र देखना है, चित्र में से मैं आपको सही और गलत पूछती हूँ, आपको बताना है। रेल स्थानक में एक प्लेटफॉर्म से दूसरे प्लेटफॉर्म जाने के लिए सीढ़ियाँ बनी है। दिखाई दे रही है आपको सीढ़ियाँ? वेरी गुड, बहुत अच्छे। तो यहाँ पे सीढ़ियाँ बनी हुई है। रेल स्थानक में सफाई की कोई व्यवस्था नहीं है, ऐसा है क्या? नहीं, तो यहाँ पे सफाई हो रही है, तो ये जो वाक्य है ये गलत वाक्य है। प्रश्न क्रमांक तीन है, प्लेटफॉर्म पर जाने के लिए सुरक्षा द्वार में से जाना होता है, बराबर है, सुरक्षा द्वार से ही हमें जाना पड़ता है। चार, टिकट संग्राहक यात्रियों के टिकट की जाँच कर रहा है, तो कर रहा है, वहां पे दिखाई दे रहा है कि वो जो संग्राहक है वो हमारा टिकट देख रहा है, जो यात्री बाहर आ रहे हैं उनका टिकट वहां पे चेक कर रहे हैं।
चलो, आज हमने क्या देखा है? आज हमने सैर की है। सैर कौन सी कौन सी की है? बस स्थानक की, बंदरगाह की, हवाई अड्डे पे सैर की है और रेल स्थानक पे भी हमने आज सैर की है। देखिए, आपको इन सारी सैर के करते वक्त आपको कुछ सावधानियाँ बरतनी है, जैसे कि आपका सामान आपको सुरक्षित रखना है, दूसरों की सहायता करनी है, जैसे महिला वृद्ध लोग होते हैं उनकी सहायता आपको करनी है, और कुछ मार्ग हवाई मार्ग होते हैं, वायु मार्ग होते हैं, कुछ स्थल मार्ग होते हैं और कुछ जल मार्ग होते हैं। ऐसे मार्ग यहाँ पे आज हमने सीखे हैं। मैंने आपको यहाँ पे सारे जो मार्ग है वो बताए हैं। ऐसे ही आप अगर ऐसी ही कुछ दूर की यात्रा अगर आपने की होगी तो उस दरमियान आपको किस तरह का अनुभव है वो आप अपने घर वालों के साथ बता घर वालों को बता सकते हैं, नहीं तो अपने भाई बहन या करीबी दोस्त के साथ इस बारे में चर्चा कर सकते हैं। समझ में आ गया? यह इस प्रकार हम चित्र का निरीक्षण कर सकते हैं। चलो, आज हमने यहाँ पे चित्र के मार्फत मतलब चित्र देखे हैं, समझा है और कुछ बातें भी की है। यहाँ पे हम कुछ निबंध भी बना सकते हैं, कुछ ऐसे उपक्रम भी कर सकते हैं। आपको क्या क्या करना है मैं बताती हूँ, जैसे कि अपनी यात्रा जो है उसके बारे में आपको किसी को बताना है। उसके बाद बंदरगाह का जो वर्णन है मैं हम लोगों ने किया था, वो आपने देखा हुआ वर्णन जो है वो आपको आ, करना है। राष्ट्रीय संपत्ति की रक्षा करनी चाहिए, इस पर आपको चर्चा करनी है। अपनी प्रथम विमान यात्रा, काल्पनिक विमान यात्रा, ऐसे विषय में आपको बातचीत करनी है। उसके बाद आपको सब बातें करनी है यहाँ पे, ये ध्यान में आपको रखना है। समझ में आ गया? चलो, तो हमारा जो पहला पार्ट था वो खत्म हो गया है। हमने मेले से शुरुआत की थी। आपको मैं और भी एक बात बताती हूँ, आपको इस साल से स्वमत का प्रश्न लिखना है। उस स्वमत में आपको लिखना है आपके विचार, जैसे कि जल ही जीवन ही, इस विषय इसे हमें बचाना चाहिए, इस विषय पर अपने व्यक्त आपको विचार करने हैं, वो आपको लिखने हैं। उसके बाद है हमारा पहला पार्ट, वो है सैर। उस सैर में हमने बस स्थानक का चित्र देखकर कुछ वाक्य बनाए हैं। उसके बाद बंदरगाह है, बंदरगाह का चित्र देखकर हमने कुछ वाक्य बनाए हैं। उसके बाद है हवाई अड्डा और उसके बाद हमने देखा है रेल स्थानक। तो आज हमने पहला पाठ हमारा जो है वो पूरा किया है। उम्मीद करती हूँ कि आपको हमारा जो पहला पाठ है वो बहुत पसंद आया होगा। इसी तरह से आप अन्य चित्रों को देखकर निरीक्षण कर सकते हैं और आपकी क्षमता बढ़ा सकते हैं। जैसे कि शब्द बनाने की क्षमता है वो और वाक्य बनाने की क्षमता है। इससे क्या होगा कि आपको जो आगे आगे जो पाठ दिए गए हैं उन, उनको पढ़ने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी और आपको आकलन हो जाएगा कि किस तरह से वाक्य बनाए जाते हैं चित्रों को देखकर। चित्र में हमने आज बहुत सारी बातें सीखी है ना, जैसे कि क्या क्या दिखाई दे रहा है, कुछ ऐसी बात ही है कि हमें सूचना दी गई है, जैसे कि स्वच्छ भारत, स्वस्थ भारत, पानी में कचरा न डालिए, लावारिस वस्तुओं को हाथ न लगाइए और फलाट क्रमांक किसे कहा, किस जगह पे कहा जाता है, वो बस स्थानक पे कहा जाता है। और हमने रेल स्थानक पे जो बातें, रेल रेल स्थानक पे जो हमने पढ़ा तो वो क्या था, प्लेटफॉर्म क्रमांक क्रमांक ऐसा लिखा होता है, प्लेटफॉर्म प्लेटफॉर्म क्रमांक एक दो ऐसा कहा जाता है, है ना। तो इस तरह से हमने कुछ नई नई बातें आज सीखी है। तो इन बातों को आपको ध्यान में रखना है ताकि आगे वाले जो पाठ है हमारे, उन पाठों में आपको इस तरह के चित्र अगर दिखाई दे तो आपको तुरंत समझ में आना चाहिए। और आगे भी ऐसे पाठों में चित्र आपको दिए गए हैं जिनको देखकर आपको क्या करना है, कुछ कहानी बनानी है, नहीं तो कुछ ऐसे मुहावरे वगैरह दिए गए हैं उनको आपको पहचानना है, विज्ञापन बनाना है। तो ये हमारे आज की पहली शुरुआत थी चित्रों को देखकर आपको आगे जाने की, है ना। चलो, आज हमने सैर पाठ यहाँ देखा है, इसमें से प्रश्न भी देखे हैं, प्रश्नों के उत्तर भी मैंने आपको दिए हैं। उम्मीद करती हूँ कि आज को, आज जो हमने पाठ देखा है वो आपको बहुत अच्छा लगा। अगर आपकी इच्छा हो, आपको ऐसा लग रहा हो कि आप ये बस स्थानक का चित्र निकाल सकते हो, बंदरगाह का चित्र निकाल सकते हो, या फिर हवाई अड्डे का चित्र निकाल सकते हो, रेल स्थानक का, तो भी आप निकाल सकते हो। और उस चित्र को निकाल कर आप उसके नीचे, ऐसा नहीं है कि इसमें जो दिखाया दिखाया गया है वो पूरा का पूरा आ जाए। जैसे कि इधर चार पांच गाड़ियां हैं तो दो हो जाएगी तो भी चलेगा, लोग कम हो गए तो भी चलेगा। इस तरह के चित्र निकाल कर आप कुछ नीचे वाक्य बना सकते हैं और वाक्य लिख सकते हैं। आपका खुद का चित्र बनेगा और खुद के वाक्य वहां पे बन जाएंगे और उन वाक्यों के ऊपर आप क्या करेंगे, प्रश्न भी बना सकते हो। चलो, तो आज हम यहीं पे रुकते हैं।